20 अगस्त को सावन मास के पवित्र महीने की चतुर्थी तिथि है, विनायक चतुर्थी है और साथ ही साथ हस्त नक्षत्र भी है। केवल चार गेहूं के दाने से आपको चतुर्थी का यह पावन उपाय करना चाहिए। यदि आपके घर में कोई भी व्यक्ति लंबे समय से बीमार है या आपके घर में धन धान्य की कोई भी कमी है तो आपको ये उपाय ज़रूर करना चाहिए। इस उपाय को करने से आपके जीवन में तेज की प्राप्ति होगी, साथ ही साथ मान सम्मान और ऐश्वर्य की भी प्राप्ति होगी। उपाय को समझाने का पूरा प्रयास करूंगी। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपको करना क्या है ध्यान से समझना। एक तांबे के लोटे के अंदर जल भरना है, साथ में आपको लेने हैं चार गेहूं के दाने और साथ में लेना है थोड़ा सा गुड़ और एक चुटकी लाल कुमकुम। अब आप आपके घर के मंदिर में आ जाएं। एक दाने पर आपको कम से कम ग्यारह बार ओम गण गणपतये नमः या ओम श्री गणेशाय नमः इस मंत्र का जाप करते हुए एक एक दाने को जल के पात्र के अंदर डाल देना। चारों दानों पर आपको ग्यारह ग्यारह बार मंत्रों का जाप करना है और जल के पात्र के अंदर चार गेहूं के दाने, एक टुकड़ा गुड़ और कुमकुम डाल देना है। उसके बाद इस जल के पात्र को ले जा कर के आपको सूर्य देव को अर्घ दे देना है। सूर्य देव को अर्घ देते समय सबसे पहले सूर्य देव को प्रणाम करें और सूर्य देव के बारह मंत्रों का जाप करना है। ओम मित्राय नमः, ओम रवे नमः, ओम सूर्याय नमः, ओम भानवे नमः, ओम खगे नमः, ओम पुष्णे नमः, ओम हिरण्यगर्भाय नमः, ओम मारीचाय नमः, ओम आदित्याय नमः, ओम सावित्रे नमः, ओम आर्काय नमः, ओम भास्कराय नमः। इस प्रकार से सूर्य देव के बारह मंत्रों का जाप करने के बाद आपको सूर्य देव को अर्घ दे देना है। सूर्य देव को अर्घ देते समय आपका जो लोटा है वह आपके मस्तक के ऊपर होना चाहिए और आपकी जो दृष्टि है वह जल की धारा में होनी चाहिए और आपके मन में यही रहना चाहिए कि सूर्य देव की उत्कृष्ट कृपया से मेरे अंदर के मेरे शरीर के सारे रोगों का क्षय हो, मेरे जीवन में तेज की वृद्धि हो। यदि आपको सूर्यदेव के बारह मंत्र नहीं आते तो आप ओम सूर्याय नमः मंत्र का जाप भी कर सकते हैं और आपको अंत में सूर्यदेव को सात बार परिक्रमा करनी है। ओम सूर्याय नमः का जाप करते हुए जहाँ पर खड़े हो वहीं पर आपको सीधे तरफ घूमना है और आपको मन से यही प्रार्थना करनी है कि मेरे जीवन में, मेरे मन में, मेरी आत्मा में जो भी अंधकार छाया हुआ है वह सब दूर हो, मेरे जीवन में तेज की वृद्धि हो और मेरे जो भी अटके काम है वह सब सफल हो जाएं। चतुर्थी तिथि पर विशेषकर रविवार के दिन ये उपाय जरूर करना चाहिए। Video के माध्यम से समझाने का पूरा प्रयास किया, अगर फिर भी कुछ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना। हर हर महादेव। Video पसंद आए तो प्लीज़ Video को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दें ताकि Video की सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। धन्यवाद।